नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। अशोक गहलोत ने इशारों इशारों में लोगों तक यह संदेश पहुंचा दिया है कि पूरे पाँच साल तक मुख्यमंत्री की कुर्सी अब मेरी है। दरअसल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अब कमरा नंबर आठ में शिफ्ट हो गए हैं। अब कमरा नंबर आठ क्या है और इसमें कौन शिफ्ट हो सकता है ये भी जान लीजिए। कमरा नंबर आठ सिर्फ मुख्यमंत्री का होता है। इतने दिन पहले अशोक गहलोत उनचास नंबर कमरे में रहते थे। जो मुख्यमंत्री को आवंटित किया गया कमरा था वो खाली पड़ा था। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की हार के बाद ऐसा लग रहा था कि इस कमरे में सचिन पायलट शिफ्ट हो सकते हैं, लेकिन अब गहलोत सीएम आवास में अपना सामान है वो शिफ्ट करके राजस्थान की जनता को ये संदेश दे दिया है कि मुख्यमंत्री पद मेरा ही रहेगा। लोकसभा चुनाव में 25 सीटों पर मिली हार के बाद कांग्रेस दो धड़ों में बंट गई थी और पार्टी के अंदर से ही आवाज़ें आने लगी थी कि मुख्यमंत्री सचिन पायलट को बनाया जाए, लेकिन अशोक गहलोत अब अपने कमरे में शिफ्ट होकर उन विधायकों को भी जवाब दे दिया जो सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की पैरवी कर रहे थे। अब ऐसा लग रहा है कि पाँच साल तक अशोक गहलोत ही काबिज रहेंगे मुख्यमंत्री की कुर्सी पर और राजस्थान को वही संभालेंगे। दरअसल अशोक गहलोत पेशे से भी जादूगर थे और राजनीति में भी उनकी जादूगरी को कोई नहीं समझ पाता।